इस वीडियो में बात करने वाला हूँ मोटो जी एट पावर लाइट में किस तरीके से आप अपने फ़ोन में आ, वो लगा सकते हैं, जैसे कि power button end call का सिस्टम इनेबल कर सकते हैं। इससे क्या होगा, पावर बटन से आ, कट कर सकते हैं फ़ोन को। ये इसलिए फीचर दिया जाता है, बाई चांस कोई बाइक चला रहा हो, किसी का फ़ोन वगैरह आ गया तो आप वो अपना इसी से कट कर सकता है अपने फ़ोन को। या फिर आ, मतलब कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं जो यहाँ पे आपको टच करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप इस पावर बटन से एंड कॉल कर सकते हैं। या फिर ट्यूशन वगैरह में है तो वहाँ पे टच करके फ़ोन नहीं निकाल सकते तो इस वाले फ़ोन से कट कर सकते हैं। जैसे कि बस इसको दबाएंगे तो आपका कट हो जाएगा। तो इसके लिए एक सेटिंग इनेबल करना पड़ेगा, तभी ये फीचर्स का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो चलिए जानते हैं इस फीचर्स का इस्तेमाल करने का तरीका क्या है। और फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो के नीचे आपको दिखेगा सब्सक्राइब लिखा हुआ रेड कलर में, देख लीजिए एक बार आप देख लीजिए और उस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में घंटी का ऑप्शन आएगा उसको दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और नए नए इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करना है और यहाँ पे जाना है एक्सेसिबिलिटी में, और यहाँ पे सबसे नीचे आपको दिखेगा पावर बटन एंड कॉल, इसको इनेबल कर देना है। इसको इनेबल करने से क्या होगा कि आपका आप अब जब भी कॉल आएगा तो आप इसको दबाएंगे ऐसे करके, बस आपको क्लिक करना है। ये ऑफ हो गया ना, तो उस टाइम में आपका पावर बटन एंड कॉल से आपका जो आ, कट हो जाएगा फ़ोन। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मोटोरोला के किसी भी डिवाइस में इस फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।